स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंट न्यूज़ के बारे में और उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है हमारे UPSC के एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट, उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। First news is regarding the India और मालदीव के जो रिलेशंस हैं उनके बारे में है। स्टूडेंट्स, रिसेंटली इंडिया मालदीव के जो रिलेशंस है एक बैड सिचुएशन के अंदर पहुँचे हैं। इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा रिसेंटली लक्षद्वीप आइलैंड्स के रिगार्डिंग में एक टूरिज्म का जो कैंपेन है वो चलाया गया था कि लक्षद्वीप आइलैंड्स के वहाँ पे इंडियन जो सिविलियन पर्सनस हैं उनको विजिट करना है, जिससे कि टूरिज्म को बूस्ट किया जा सके। आप देखिए कि उसी टूरिज्म को बूस्ट करने के दौरान में जो मालदीव के जो मिनिस्टर्स हैं उनके द्वारा डेरोगेटरी वर्ड्स को यूज किया गया इंडिया के अगेंस्ट में। उसी समय में एक सोशल मीडिया के ऊपर मालदीव को बाइकआउट करने के रिगार्डिंग में कि मालदीव के अंदर जो टूरिज्म है उसको बाइकआउट करना है, एक कैंपेन है वो चलाया गया। अगर हम टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से मालदीव के बारे में डिस्कस करें तो आप देखिए कि टूरिज्म जो सेक्टर है मालदीव के लिए एक इम्पोर्टेंट है इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से। 20% के आसपास जो जीडीपी के अंदर जो कंट्रीब्यूशन है उसके अंदर रोल प्ले करता है। आप देखिए कि वर्क फोर्स का जो एंगेजमेंट है वो भी आपको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वे में एक large section of the work force आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो टूरिज्म सेक्टर के ऊपर में कम्प्लीटली डिपेंडेंट है। तो इंडियन सिविलियन पर्सन्स के द्वारा इस तरीके के सोशल मीडिया के ऊपर कैंपेन देखने के लिए मिला जिसके अंदर मालदीव को यहाँ पे बाइकआउट करना है टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से। आप देखिए कि रिसेंटली मालदीव गवर्नमेंट के द्वारा एक डेडलाइन है उसको इश्यू किया गया है कि 15 मार्च से पहले इंडिया की जो डिफेंस फोर्सेज के जो लोग हैं जो मालदीव के आइलैंड्स के वहाँ पे प्रेजेंट है उनको अपना जो विड्रॉल है उसको कैरी आउट करना है। तो इंडियन डिफेंस फोर्सेज के जो लोग हैं वो वहाँ पे क्यों प्रेजेंट है मालदीव के वहाँ पे, इसके बारे में अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए कि 1988 के समय से इंडिया और मालदीव का जो कोऑपरेशन है वो आपको देखने के लिए मिलता है इंक्लूडिंग डिफेंस सेक्टर के अंदर में, क्योंकि 1988 के समय में इंडिया और मा-, मालदीव के वहाँ पे एक कूप का जो सिचुएशन है वो क्रिएट हुआ था। उस कूप की सिचुएशन के अंदर वहाँ का जो गवर्नमेंट है उसको जो टॉपल डाउन करने का जो कोशिश किया गया था लिट्टे का एक सेक्शन है उसके द्वारा। लिट्टे क्या है स्टूडेंट्स, आप देखिए कि त-, श्रीलंका का जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे आपको लिट्टे का जो फोर्स है वो देखने के लिए मिलता है। Liberation of Tamil tiger Eelam के रूप से हम उसको जानते हैं। तो उसी के एक सेक्शन के द्वारा बेसिकली, अ, मालदीव के अंदर कूप का जो सिचुएशन है उसको क्रिएट किया गया था 1988 के समय में। उस समय इंडिया की जो डिफेंस फोर्सेज हैं उनके द्वारा ऑपरेशन कैक्टस को वहाँ पे लॉन्च किया गया और कूप की जो सिचुएशन है उसको वहाँ पे रोका गया था मालदीव के अंदर में। आप देखिए कि उसी समय से इंडिया की जो डिफेंस फोर्सेज और मालदीव का जो डिफेंस फोर्सेज का जो कोऑपरेशन है वो आपको देखने के लिए मिलता है। इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो भी यहाँ पे मालदीव को दिए गए थे एज ए गिफ्ट के रूप में। तो, तो उन हेलीकॉप्टर्स का जो मेंटेनेंस करने के रिगार्डिंग में इंडिया की जो डिफेंस फोर्सेज के जो लोग हैं वो वहाँ पे प्रेजेंट हैं।
अगर हम प्रेजेंट समय में जो पॉलिटिकल हेड है मालदीव के उनके बारे में डिस्कस करें तो आप देखिए कि रिसेंटली उनका जो इलेक्शन का जो कैंपेन था कंप्लीटली एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स के ऊपर उनका जो इलेक्शन कैंपेन है वो आपको देखने के लिए मिला है। आप देखिए कि कॉप ट्वेंटी एट का मीटिंग है, उस समय में इंडियन जो प्राइम मिनिस्टर है और वहाँ पे मालदीव के जो पॉलिटिकल हेड है उनका जो मीटिंग है, कॉप ट्वेंटी एट का जो मीटिंग के दौरान ही साइडलाइन के अंदर में एक मीटिंग है जिसको ऑर्गेनाइज किया गया था। इंडिया और मालदीव का जो कोऑपरेशन है उसको वहाँ पे इंक्रीज किया जा सके उसी के रिगार्डिंग में। बट मालदीव के द्वारा बेसिकली जो कोलंबो का जो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव है उसके अंदर भी पार्टिसिपेट नहीं किया गया। इंडिया के अगेंस्ट में जो सेंटिमेंट्स है वो देखने के लिए मिलते हैं। वहाँ पे अभी रिसेंटली जो 15 मार्च का जो डेडलाइन है उसको इश्यू किया गया है कि इंडिया के जो डिफेंस फोर्सेज के जो लोग वहाँ पे प्रेजेंट हैं, चाहे हेलीकॉप्टर्स का जो मेंटेनेंस है उसी के रिगार्डिंग में हो, उनको विड्रॉल को कैरी आउट करना है। अगर हम और कोई एरियाज के बारे में डिस्कस करें कि वहाँ पे इंडिया के जो डिफेंस फोर्सेज के जो लोग हैं वो क्यों प्रेजेंट हैं, आप देखिए कि रेस्क्यू ऑपरेशंस के रिगार्डिंग में मैरीटाइम वेदर का जो यहाँ पे सर्विलेंस का जो प्रोसेस है उसके रिगार्डिंग में भी बेसिकली प्रेजेंट है। एयरलिफ्ट का जो सिचुएशन है, इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर जो एयरलिफ्ट करना होता है एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड के अंदर में मेडिकल इमरजेंसी की सिचुएशन के समय में, तो इस वजह से भी इंडियन डिफेंस फोर्सेज के जो लोग हैं उनका वहाँ पे प्रेजेंट है मालदीव के अंदर में, बेसिकली उन हेलीकॉप्टर्स का जो मेंटेनेंस है उसके रिगार्डिंग में। आप देखें कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा और भी डिफेंस कोऑपरेशन के जो एग्रीमेंट्स हैं वो साइन किए गए हैं मालदीव के पर्सपेक्टिव से, जिसमें इंडियन डिफेंस फोर्सेज के द्वारा मालदीव की जो फोर्सेज है उनको बेसिकली अपग्रेड करना है, उनको ट्रेंड करना है आने वाले समय में, और भी जो बेटर सर्विलेंस के रिगार्डिंग में। रिसेंटली मालदीव के द्वारा जो यहाँ पे ओशियन का जो सर्वे कैरी आउट करना था इंडिया और मालदीव के द्वारा, उसको भी यहाँ पे स्टॉप किया गया है। मालदीव के द्वारा उसको रोका गया है कि वो उस सर्वे के अंदर पा-, पार्टिसिपेट नहीं करेंगे आने वाले समय के अंदर में। रिसेंटली अगर हम बात करें स्टूडेंट्स नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में, तो आप देखिए कि फोग का जो सिचुएशन है वो क्रिएट हुआ था। कुछ दिन पहले हमने the Hindu newspaper के अंदर ही फोग की सिचुएशन के बारे में डिस्कस किया गया था कि विंटर के समय में फोग का जो सिचुएशन है वो क्यों क्रिएट होता है नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर में। तो आप देखिए कि बेसिकली जो सन है, जब सन डे टाइम में आपको यहाँ पे वाटर है वो इवेपोरेट का जो सिचुएशन है वो देखने के लिए मिलेगा। बट आप देखिए कि विंटर के समय में जो सन, सन का जो टाइमिंग है वो काफ़ी कम आपको देखने के लिए मिलता है डे के समय में। तो इसी वजह से जो इवेपोरेशन है वो अपना जो कम्प्लीटली जो क्लाउड का जो फॉर्मेशन है वहाँ पे ना पहुँचने की वजह से, और उसी समय में यहाँ पे नाइट का जो सिचुएशन क्रिएट होगा तो उस वजह से उनका ग्राउंड के लेवल पे आप, आपको ग्राउंड के लेवल के आसपास जो फोग का जो सिचुएशन है वो देखने के लिए मिलता है। तो इस कंप्लीट प्रोसेस के बारे में कुछ दिन पहले हमने the Hindu newspaper के अंदर डिस्कस किया था।
आप देखिए कि रिसेंटली जो फेस्टिवल का भी कुछ एक्टिविटी था जिसके अंदर में कुछ न्यूज़पेपर्स के अंदर में जो पोंगल का जो फेस्टिवल है उसके बारे में भी माना है कि उसके अंदर बोन फायर का जो सिचुएशन है वो क्रिएट किया जाता है, जिसकी वजह से भी फोग वहाँ पे डेवलप हुआ है मद्रास के रीजन में। इसके अंदर में बेसिकली दिल्ली के बारे में बताया गया है कि दिल्ली के अंदर में सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डिटोरिएटिंग था, जिसके अंदर 76 जो फ्लाइट्स हैं उनको कैंसिल किया गया। 600 के आसपास जो फ्लाइट्स हैं वो वहाँ पे डिले हुई हैं दिल्ली के रीजन के अंदर में। तो आप फोग के बारे में रीड करना। आप देखिए कि नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर आपको विंटर्स के समय में जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है वो भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से या इरिगेशन का जो एक्टिविटीज़ है उनकी वजह से मॉइस्चर का जो प्रेजेंस है वो आपको काफ़ी देखने के लिए मिलेगा। उसी की वजह से यहाँ पे जो हैवी फोग है वो यहाँ पे डेवलप होता है नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर में। Students, recently world economic forum का जो डावोस के अंदर मीटिंग होता है, एनुअल मीटिंग होता है, जिसको कि हम डावोस समिट के रूप से भी जानते हैं। आप देखिए कि उसी डावोस समिट के दौरान में जो 180 80 के आसपास जो कंट्रीज है उनके द्वारा एनओस नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर का जो एनएसएज का वहाँ पे जो मीटिंग ऑर्गेनाइज हुआ, तो उस समय में रशिया यूक्रेन का जो क्राइसिस है उसको डील करने के रिगार्डिंग में डिस्कस किया गया कि इंडिया का एक इम्पोर्टेंट रोल है। इंडिया बेसिकली ब्रिक्स का भी पार्ट है, रशिया भी वहाँ पे ब्रिक्स का पार्ट है, तो इंडिया का अपना ये अपना एक इम्पोर्टेंट रोल है, उसको प्ले करना चाहिए यहाँ पे रशिया यूक्रेन का जो क्राइसिस है उसको पीसफुल वे में रिजोल्व करने के रिगार्डिंग में। तो उसी के अगेंस्ट में हमारे इंडियन जो पॉलिटिकल हेड है उनके द्वारा रशिया के पॉलिटिकल हेड के साथ में मीटिंग है उसको कैरी आउट किया गया। जो स्पेशल स्ट्रेटजिक रिलेशंस है दोनों कंट्रीज़ के बीच में उसके बारे में डिस्कस किया गया कि स्पेशल एंड प्रिविलेज जो स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप है उसको कैरी आउट करना है। इंडिया के द्वारा यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेट है वो भी कैरी आउट किया गया है ब्रिक्स का जो समिट है उसकी प्रेसिडेंसी के रिगार्डिंग में रसिया को। स्टूडेंट्स, आपको ब्रिक्स के बारे में जानकारी होना चाहिए। आप देखिए अर्लियर फेज के अंदर फोर कंट्री हुआ करते थे, लेटर फेज में 2010 के समय में आपको साउथ अफ्रीका है वो देखने के लिए मिलेंगे, तो 2011 का जो समिट है उसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। प्रेजेंट समय में जो ब्रिक्स है उसको एक्सपेंड किया गया है। आप देखिए कि लैटिन अमेरिका का भी एक कंट्री है जिसको ज्वाइन किया गया था ब्रिक्स के अंदर में, बट वहाँ पे इलेक्शन कैंपेन के दौरान में वहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनका एक बेसिकली कैंपेन देखने के लिए मिला था कि रसिया और बेसिकली चाइना जैसी इकोनॉमीज हैं जिनके अंदर में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, उन इकोनॉमीज के साथ में उनको जो रिलेशन है वो नहीं रखना है, इस वजह से उन्होंने ब्रिक्स का जो मेंबरशिप है उसको कैंसिल कर दिया गया उनके द्वारा। तो बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि ब्रिक्स के अंदर में कौन कौन से जो नए मेंबर्स हैं उनको ऐड किया गया है, क्या इथोपिया को ऐड किया गया है या नहीं किया गया, क्या ईरान को ऐड किया गया है, सऊदी अरेबिया को वहाँ पे ऐड किया गया है नहीं किया गया। तो न्यू मेंबर्स के बारे में आप ज़रूर से रीड करना, क्योंकि फर्स्ट जनवरी 2024 के समय से वो नए मेंबर हैं वो बने हैं ब्रिक्स की ही रिगार्डिंग में। ब्रिक्स को स्टार्ट कब किया गया था स्टूडेंट? 2006 के समय में। कौन किसके द्वारा इस वर्ड को बेसिकली कॉइन किया गया उसके बारे में भी रीड करना, तो ये आपका होमवर्क है ब्रिक्स के ही पर्सपेक्टिव से।
इंडिया ने रसिया के साथ में कौन कौन से एरियाज है जिसके अंदर कोऑपरेशन को इंक्रीज करने के बारे में डिस्कस किया गया। तो आप देखिए कि रसिया का जो फार ईस्ट का जो रीजन है उसके अंदर भी कोऑपरेशन के बारे में डिस्कस किया गया है और इंडिया और रसिया की जो स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप है उसको मोर वे में यहाँ पे special and privilege strategic partnership के रूप में डेवलप करना है। इस तरीके से इंडिया के द्वारा जो डिस्कशन है वो किया गया। इंडिया का यहाँ पे रसिया और यूक्रेन क्राइसिस के पर्सपेक्टिव से क्या डिसीजन है, तो आप देखिए कि बैलेंसिंग जो एक्ट है वो आपको देखने के लिए मिलता है। इंडिया का मेन टारगेट यही है कि बैलेंसिंग एक्ट के रूप में यहाँ पे जो पीसफुल वे में जो जितना भी यहाँ पे कन्फ्लिक्ट है उसको रिजोल्व करने का कोशिश है वो किया जाना चाहिए। स्टूडेंट्स, हम डावोस समिट के बारे में डिस्कस करेंगे, जहाँ पे एनएसएज का जो मीटिंग है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग के अंदर में इंडिया के रोल के बारे में डिस्कस किया गया। आप देखिए कि डावोस से पहले आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। आप देखिए कि 1971 के समय में एक पर्सन हुआ करते थे। पर्सन का बेसिकली क्या नाम है जिनके द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है उसको यहाँ पे स्टार्ट किया गया, तो उनको हम क्लोज स्कोप के नाम से जानते हैं। क्लोज स्कोप नाम के जो पर्सन हैं उनके द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को इनिशियल समय में यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम के रूप में स्टार्ट किया गया था। यूरोपियन एरियाज के बारे में जो वहाँ पे डिस्कशन है उसको कैरी आउट किया जाता था। 1973 के समय में उसको वर्ल्ड के जो अलग अलग एरियाज है उसके रिगार्डिंग में उसको इंक्लूड किया गया। आप देखिए कि इसका एक एनुअल समिट डावोस का जो रीजन है उसके अंदर ऑर्गेनाइज की जाती है। क्या इसका हेडक्वार्टर भी डावोस के अंदर ही सिचुएटेड है? तो स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको जिनेवा के अंदर देखने के लिए मिलता है, बट जो एनुअल समिट है वो ऑर्गेनाइज कहाँ पे की जाती है? डावोस के अंदर में। और ये आपको जब स्विट्जरलैंड के बारे में आप रीड करोगे, स्विट्जरलैंड का जो मैप है उसको आप देखोगे तो आप देखिए कि इस पार्ट के अंदर में आपको बेसिकली जो जिनेवा है वो देखने के लिए मिलेगा, डावोस आपको नॉर्दर्न पार्ट के अंदर देखने के लिए मिलता है स्विट्जरलैंड के अंदर में। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में, तो इस डावोस समिट के दौरान में अलग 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 जो एरियाज है उसके बारे में डिस्कशन किया जाएगा। हर एक कंट्री का क्या एनुअल प्लान है उसके बारे में भी डिस्कस किया जाता है। तो आप देखिए कि 15 से लेकर 19 जनवरी तक वहाँ पे जो मीटिंग है उसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा डावोस के अंदर में। जब इंडिया के जो मिनिस्टर्स हैं वो वहाँ पे इंडिया के मिनिस्टर या हेड ऑफ द स्टेट वहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं, तो जो भी वहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे उस समय न्यूज़ के अंदर रहेगा, तो उन पॉइंट्स के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में, तो आप देखिए कि काफ़ी सारी जो रिपोर्ट्स हैं वो निकाली जाती हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। जैसे ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट है वो निकाली जाती है। ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस के रिगार्डिंग में जो रिपोर्ट है वो निकाली जाती है। आप देखिए कि 2019 का जो प्रीलिम्स है उसके अंदर में इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो पूछ लिया गया था कि रिपोर्ट किसके द्वारा निकाली जाती है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है, जिसके अंदर जेंडर के पर्सपेक्टिव से फोर पैरामीटर्स वहाँ पे कंपैरिजन है उसको कैरी आउट किया जाएगा। जेंडर गैप रिपोर्ट के अंदर अगर हम बात करें 127 इंडिया का जो रैंक है वो देखने के लिए मिला था, लास्ट ईयर 135 था 2022 के समय में। 2023 के अंदर 127 जो रैंक है इंडिया का रहा है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट के अंदर में। तो आप देखिए कि हम ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट का एक पैरामीटर है पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, उसके अंदर हाईएस्ट आपका इंडिया का जो रैंकिंग है वो देखने के लिए मिलता है, क्योंकि हमारे यहाँ पे थर्ड टायर के अंदर में जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस है वहाँ पे जो रिजर्वेशन का प्रोविज़न किया गया है, तो उसकी वजह से इंडिया का पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के अंदर वुमेन्स का जो पार्टिसिपेशन है काफ़ी हाई आपको देखने के लिए मिलेगा। और सबसे ख़राब आपको एजुकेशन सेक्टर के अंदर में और हमारा जो न्यूट्रिशनल का जो सेक्टर है, हेल्थ का जो अटेनमेंट का जो सेक्टर है उसके अंदर में देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि हमारे यहाँ पे लोअर वेट है, स्टंटिंग एंड वेस्टिंग का जो सिचुएशन है वो महिलाओं के अंदर काफ़ी कुछ देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट के रिगार्डिंग में 2017 का जो प्रीलिम्स का पेपर था उसके अंदर पूछा गया था पेपर में एक question. Energy transition index report भी है, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट है, global global travel and tourism का जो रिपोर्ट है वो भी यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ही निकाला जाता है, जो कि एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। 1973 के समय इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा के अंदर है। मीटिंग कहाँ पे ऑर्गेनाइज होती है? डावोस के अंदर में। स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको एल्प्स का जो पहाड़ियाँ हैं, एल्प्स का जो माउंटेन्स हैं, उनके बारे में भी आप रीड करना बेसिकली। नेक्स्ट अगर हम बात करें कल्चर के पर्सपेक्टिव से थ्री फोर न्यूज़ हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स अगर हम बात करें यहाँ पे जगन्नाथ टेम्पल के बारे में है, आप देखिए कि जगन्नाथ टेम्पल को रिनोवेट किया गया है उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसे ही यहाँ पे शो किया गया है। किन के द्वारा बनाया गया है इस टॉपिक के बारे में हम काफ़ी बार डिस्कस किया। ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के जो रूलर्स हैं उनके द्वारा ट्वेल्थ सेंचुरी के समय हमने बनाया गया था इसको। बेसिकली जगन्नाथ टेम्पल को अभी रिसेंटली इसको रीडेवलप किया गया है, पुरी के अंदर ये सिचुएटेड है। इसको वाइट पगोड़ा के रूप से जानते हैं और आप देखिए कि कोणार्क का जो सन टेम्पल है उसको वो ब्लैक पगोड़ा के रूप से जाना जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स यहाँ पे बिहू फेस्टिवल के बारे में बताया गया है, तो आप देखिए कि बिहू फेस्टिवल का यहाँ पे जो प्रोसेस है वो कैरी आउट किया जाता है, जिसके अंदर बेसिकली एक लेक का जो रीजन है उसके बारे में डिस्कस किया गया। बामुनी लेक जो कि गुवाहाटी के अंदर सिचुएटेड है। तो अब आपको यहाँ पे बिहू फेस्टिवल के बारे में पता होना चाहिए। ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर इसको सेलिब्रेट किया जाता है, जिसको कि हम माघ बिहू के रूप से भी जानते हैं। जो माघ का जो फेस्टिवल है उस समय इसको मनाया जाता है। आप देखिए कि हार्वेस्ट फेस्टिवल के रूप में इसको मनाया जाएगा। बोन फायर भी वहाँ पे कैरी आउट किया जाता है। बामुनी लेक्स के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो आप देखिए कि जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, यहाँ पे राइट बैंक के एरिया के अंदर में bank of the that Brahmaputra river के वहाँ पे बामुनी हिल्स है वो सिचुएटेड है और वहीं पे आपको ये जो बामुनी लेक है वो देखने के लिए मिलता है। कैम्पटी जो ट्राइब है उसके जो लोग हैं उनके द्वारा बोन फायर का जो एक्टिविटी है उसको भी कैरी आउट किया जाता है इस बिहू का जो फेस्टिवल है उसी के दौरान में।
आप देखिए कि हमारे ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर जो बंगाल का जो रीजन है वहाँ पे गंगा सागर का जो मेला है वो आपको देखने के लिए मिलता है। कुंभ के मेला के बाद में लार्जेस्ट नंबर पे यहाँ पे जो गैदरिंग है गंगा सागर के अंदर में किया जाता है। स्टूडेंट्स आपको गंगा सागर के बारे में पता होना चाहिए। लास्ट टाइम वेस्ट बंगाल का जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा इसको नेशनल स्टेटस है वो देने के बारे में डिमांड है वो किया गया था। अगर हम सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया के अंदर बात करें तो तमिलनाडु के अंदर जो पोंगल है उसको सेलिब्रेट किया जाता है। फर्स्ट डे ऑफ पोंगल को किसके रूप से जानते हैं? तो ये कम्प्लीटली एक सन का मूवमेंट के रिगार्डिंग में कुछ फेस्टिवल्स है जिसको नॉर्दर्न इंडिया के अंदर आपको मकर संक्रांति है वो देखने के लिए मिलता है। गुजरात के अंदर उसको उत्तरायण के रूप से जानते हैं। तो आप देखिए कि हमारा जो सन है, सन बेसिकली ये हमारा नॉर्दर्न पार्ट है, ये ईस्टर्न पार्ट है, ये सदर्न पार्ट है, ये वेस्टर्न पार्ट है। तो आप देखिए कि सन हमेशा जो राइज करता है ईस्टर्न सेक्शन से आपको देखने के लिए मिलता है। और मकर संक्रांति का हम फेस्टिवल क्यों सेलिब्रेट करते हैं या गुजरात के अंदर उसको उत्तरायण के रूप से जाना जाता है कि सन का जो मूवमेंट है वो आपको नॉर्दर्न साइड देखने के लिए मिलेगा। तो विंटर्स का जो पीक है उस समय में आपको जो सन है वो आपको ईस्टर्न डायरेक्शन के अंदर देखने के लिए मिलता है। और आप देखिए कि अब फोर्टीन जो 14 जनवरी का जो दिन है जो सोलार का जो साइकिल के ऊपर डिपेंड है कम्प्लीटली इसका सेलिब्रेशन मकर संक्रांति या उत्तरायण हो, तो इसके समय में जो सन का जो मूवमेंट है नॉर्थवर्ड आपको देखने के लिए मिलेगा। और आप देखिए कि समर का जो पीक का जब समय आएगा तो उस समय जो सन का जो राइजिंग है वो आपको लिटिल बिट नॉर्दर्न साइड आपको देखने के लिए मिलता है। तो ये पोंगल फेस्टिवल के बारे में है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत का जो बेसिकली कैंपेन है उसको ये प्रमोट करता है। गंगा सागर का फेस्टिवल है, बिहू का फेस्टिवल के बारे में बताया गया और यहाँ पे जगन्नाथ टेम्पल के पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया है। वाइट पगोड़ा के रूप से हम जानते हैं, एक पेंटिंग को भी वहाँ पे यूज किया जाता है। बेसिकली रघुराजपुर नाम का एक विलेज है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। वहाँ पे जो यात्रा निकाली जाती है जगन्नाथ का, जगन्नाथ टेम्पल के अंदर में, तो उस यात्रा के अंदर में जो रथ को जो यूज किया जाता है वो रघुराजपुर विलेज के जो लोग हैं उन्हीं के द्वारा उसको डेवलप किया जाता है। Next is regarding the speaker के पर्सपेक्टिव से है। स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे स्पीकर के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि महाराष्ट्र के जो स्पीकर हैं उनको बेसिकली पेटिशन जो फाइल की गई थी यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ मेंबर्स के रिगार्डिंग में था, बट उनके द्वारा डिसाइड किया गया कि यहाँ पे कौन सा जो फैक्शन है वो रियल पॉलिटिकल पार्टी है। अब ये रियल पॉलिटिकल पार्टी डिसाइड करने का जो कम्प्लीटली जो राइट है इलेक्शन कमीशन के पास में है, क्योंकि इलेक्शन सिंबल्स के रिगार्डिंग में एक एक्ट है जिसके अंदर इलेक्शन कमीशन को ये जो पावर है वो दिया गया है। तो स्पीकर के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे डिस्कस किया गया है कि सबसे पहले उनके द्वारा मेंबरशिप के बारे में डिस्कशन करना चाहिए, जिसके रिगार्डिंग में एक राजेंद्र सिंह राणा वर्सेज स्वामी प्रसाद मौर्य का एक केस है। ये बेसिकली गोरखपुर के रीजन से रिलेटेड एक पर्सन, पॉलिटिकल पर्सन्स हैं। तो आप देखिए कि 2000 के समय में वहाँ पे उत्तर प्रदेश के अंदर में कुछ इसी तरीके से एक फैक्शन का दूसरे फैक्शन के रिगार्डिंग में मर्जर है वो देखने के लिए मिला था।
तो अगर यहाँ पे एक फैक्शन से दूसरे फैक्शन के अंदर में किसी भी के द्वारा किया जाता है, मर्जर किया जाता है, तो उसके अंदर में आपको वॉलेंट्री वो अपना जो मेंबरशिप है वो गिव अप करेंगे, किसी भी दूसरी सेक्शन के साथ में मिलके वो यहाँ पे अलायंस है उसको क्रिएट करते हैं। तो आप देखिए कि महाराष्ट्र के अंदर में जो एकनाथ शिंदे का जो फैक्शन है, जो प्रेजेंट समय में सीएम है महाराष्ट्र के, उनके द्वारा दूसरे जो लोगों के साथ मिलके यहाँ पे गवर्नमेंट है उसको फॉर्म किया गया, तो उस समय में वॉलेंट्री उनका जो मेंबरशिप है वो चला जाना चाहिए। यहाँ पे स्पीकर को इस तरीके से जो डिसीजन है वो कैरी आउट करना चाहिए था। नेक्स्ट अगर हम बात करें एक फैक्शन का दूसरे फैक्शन के अंदर अगर स्प्लिट होता है तो स्प्लिट का जो प्रोविजन टेंथ शेड्यूल के अंदर हुआ करता था इनिशियल फेज के अंदर में, उस स्प्लिट प्रोविजन को नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के शुरू में डिलीट कर दिया गया। आप देखिए अगर पार्टी का अगर मर्जर होता है तो उसको अलाउ किया गया है, जिसके अंदर में आपको टू बाई थर्ड मेंबर्स है उसका यहाँ पे बेसिकली फेवर है वो चाहिए मर्जर के दौरान में। और यहाँ पे इलेक्शन कमीशन को कंप्लीट पावर है तो उसी के बारे में डिस्कस किया गया है कंप्लीट एडिटोरियल के अंदर में। आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से एक इम्पोर्टेंट एडिटोरियल है और आपको जो महाराष्ट्र के अंदर में जिस भी तरीके का पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुआ, स्पीकर को क्या पावर है यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग में, उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, हमारा जो दार्जिलिंग के रीजन के अंदर में जो जू है उसके बारे में है, तो आप देखिए कि वहाँ पे ब्रीडिंग के बारे में डिस्कस किया गया है कि स्नो लियोपार्ड के रिगार्डिंग में उनका जो ब्रीडिंग है, एक कैप्टिव ब्रीडिंग है, उसको कैरी आउट किया गया था, तो उसी के बारे में डिस्कस किया गया है। यहाँ पे आपको स्नो लियोपार्ड के बारे में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में यहाँ पे जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहले जियोलॉजिकल पार्क के बारे में डिस्कस करते हैं, जिसको पद्माजा नायडू हिमालय जियोलॉजिकल पार्क के रूप से हम जानते हैं। आप देखिए कि यहाँ पे जो सेकंड नंबर पे हाईएस्ट जो ब्रीडिंग है जिसके थ्रू स्नो लियोपार्ड है उसका जो नंबर्स है उनको इंक्रीज किया गया कैप्टिव ब्रीडिंग के रूप में। इससे पहले आप देखें कि न्यूयॉर्क के जो वहाँ पे जो स्नो लियोपार्ड का जो संख्या है, ब्रोंक्स नाम का एक जू है जिसके अंदर में वहाँ पे 77 स्नो लियोपार्ड की जो संख्या है वो देखने के लिए मिला है। स्नो लियोपार्ड के बारे में अगर हम बात करें तो हमारे जो हाई एरियाज हैं, स्नो का जो एरियाज है उसके अंदर में पाई जाते हैं। स्नो लियोपार्ड का जो वल्नरेबल आईयूसीएन स्टेटस है वो आपको देखने के लिए मिलता है। आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है। साइट्स का जो अपेंडिक्स वन है, साइट्स का जो अपेंडिक्स वन है उसके अंदर में इसको रखा गया है। और शेड्यूल वन ऑफ हमारा जो बेसिकली जो शेड्यूल वन है किसका, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का, उसके अंदर में रखा गया है स्नो लियोपार्ड्स को। हाई एरियाज के अंदर में पाए जाते हैं। रिसेंटली जो किर्गिस्तान नाम का जो कंट्री है उसके द्वारा एक नेशनल सिंबल के रूप में भी स्नो लियोपार्ड को प्रमोट किया गया है कि नेशनल सिंबल के रूप में वहाँ पे रिकॉग्नाइज किया गया है। आप देखिए कि हमारे यहाँ पे हेमिस नेशनल पार्क है लद्दाख के रीजन के अंदर में। लद्दाख के रीजन के अंदर कौन सा है students, Hemis national park. Hemis national park को इसको बेसिकली स्नो लियोपार्ड का जो कैपिटल है उसके रूप से जाना जाता है कि वहाँ पे highest number of snow leopards हैं वो पाए जाते हैं लद्दाख के अंदर में। जैसे कुछ दिन पहले हमने हमारा जो Telegram Channel है उसके ऊपर डिस्कस किया था कि हमारे यहाँ पे अमूर फाल्कन्स हैं। अमूर बेसिकली एक रिवर का एरिया है जहाँ पे उनका ओरिजिन देखने के लिए मिलता है रसिया के अंदर में। तो अमूर फाल्कन्स का जो कैपिटल है वो नागालैंड के अंदर एक विलेज है जिसको कि हम पंगती विलेज के रूप से जानते हैं, जहाँ पे अमूर फाल्कन्स का जो पॉपुलेशन है वो देखने के लिए मिलता है। स्नो लिपार्ड के रिगार्डिंग में आपको जो सेक्योर सेक्योर हिमालय का एक कैंपेन है, सेक्योर हिमालय का जो कैंपेन है ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी यूएनडीपी के अगेंस्ट में जो चलाया गया था। आप देखिए कि इंडिया के जो फोर स्टेट हैं, जो जम्मू एंड कश्मीर पहले स्टेट हुआ करता था तो उसमें जो टू यूटीज हैं, उत्तराखंड है, उत्तराखंड के अलावा आपको जो सिक्किम है वो भी देखने के लिए मिलेगा वहाँ पे, और हिमाचल प्रदेश है। इन सब एरियाज को कवर किया गया है सिक्योर हिमालय के अंदर में। Global snow leopard and ecosystem जो प्रोटेक्शन है उसको भी चलाया गया है गवर्नमेंट के द्वारा में। हिम संरक्षण नाम का भी एक कैंपेन है, वॉलेंट्री बेसिस पे चलाया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। हिम संरक्षण नाम का एक कैंपेन है वो चलाया गया है वॉलेंट्री बेसिस पे, जिससे स्नो लिपार्ड को वहाँ पे प्रोटेक्ट किया जा सके। तो स्टूडेंट्स आपको इस स्नो लिपार्ड के बारे में पता होना चाहिए। रिकवरी स्पीसीज के अंदर भी इसको रखा गया है। नेक्स्ट 2023 के पर्सपेक्टिव से है कि लैंड और सी का जो यहाँ पे टेम्परेचर है वो काफ़ी हाई देखने के लिए मिला है। मीन्स ग्लोबल जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हुआ है, तो ये कम्प्लीटली क्लाइमेट चेंज के पर्सपेक्टिव से जल्दी डिसीजन है उसको लेना होगा। कॉप 28 की मीटिंग के अंदर भी काफ़ी जो सक्सेसफुल जो डिस्कशन है उसको कैरी आउट किया गया कि आने वाले समय में न्यूट्रलिटी को अचीव करना है, यहाँ पे जो मीन टेम्परेचर जो इंक्रीज हुआ है उसको रिड्यूस करना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें पीएम जनमन के बारे में है तो कॉप 28 स्टूडेंट यूएनएफ ट्रिपल सी का कॉप 28 था। यूएनएफ ट्रिपल सी का जो कॉप 28 जो कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ दुबई के अंदर में, वहाँ पे इस तरीके का जो डिस्कशन है उसको कैरी आउट किया गया था। पीएम जनमन जो बेसिकली पीवीटीजी स्कीम्स के रिगार्डिंग में है तो उसी के रिगार्डिंग में कुछ जो मनी है वो अलोकेट किया गया है, रिलीज किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। अभी हमने कुछ दिन पहले पीवीटीजीज के बारे में डिस्कस किया था। पीवीटीजीज के बारे में आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन जरूर होनी चाहिए, पार्टिकुलरली वल्नरेबल जो ट्राइबल ग्रुप है, हाईएस्ट नंबर ऑफ उड़ीसा के अंदर पाए जाते हैं, फिर आंध्र प्रदेश के अंदर आपको देखने के लिए मिलते हैं। Students first is regarding the trade deficit के बारे में डिस्कस किया गया है कि दिसंबर के समय में काफ़ी कुछ इंडिया का जो ट्रेड है वो इंक्रीज हुआ था, बट आप देखिए कि ओवरऑल लास्ट थ्री मंथ के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो इंडिया का जो ट्रेड है वो जो डेफिसिट के रूप में देखने के लिए मिलता है, कमोडिटीज़ का जो प्राइस हो, हमारा जो इम्पोर्ट बिल है उसको रिड्यूस करने के बारे में काफ़ी कुछ इससे डिस्कस किया गया है। तो आपको ओवरऑल पता होना चाहिए कि इंडिया का पिछले थर्ड थ्री मंथ्स के अंदर में जो ट्रेड है वो डेफिसिट के रूप में देखने के लिए मिला। स्टूडेंट्स अगर रेड सी के रीजन के अंदर जो क्राइसिस है वो कंटिन्यू रहा तो इंडिया का जो 80% जो एक्सपोर्ट है जो यूरोप के लिए जाता है वो कम्प्लीटली यहाँ पे जो डिस्टर्बेंस है जो देखने के लिए मिलेगा, उसका जो इम्पैक्ट है वो देखने के लिए मिलेगा। आप देखिए कि रेड सी के रिगार्डिंग में जो Russia sorry USA and UK के द्वारा भी एक कैंपेन है वो चलाया गया था कि रेड सी के अंदर में यहाँ पे जो सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन है उसको सिक्योर किया जा सके। होती रिबेलियंस के द्वारा यहाँ पे शिप्स के ऊपर में अटैक किया गया है कि बेसिकली इजराइल के द्वारा जो वहाँ पे अटैक है उसको रोका जा सके, सिविलियन कम्युनिटीज़ के ऊपर में जो किया गया है गाजा स्ट्रिप के ऊपर में। आप देखिए कि 23,000 के आसपास जो लोग हैं उनका डेथ हुआ है, 2 मिलियन के आसपास जो लोग हैं वो डिस्प्लेस हुए हैं, 90% जो गाजा स्ट्रिप के जो लोग हैं उनका जो डिस्प्लेसमेंट है वो देखने के लिए मिलता है। जिस तरीके से अटैक है उसको कैरी आउट किया गया है इजराइल के द्वारा। इक्वाडोर के बारे में है होस्टेज के पर्सपेक्टिव से, तो आपको इक्वाडोर का जो लोकेशन है उसके बारे में ज़रूर से देखना, ये आपका होमवर्क है कि कहाँ पे सिचुएटेड है इक्वाडोर नाम का जो कंट्री है। इंडोनेशिया के अंदर आप देखिए कि माउंट मारापी के अंदर वोल्कनो का जो इरप्शन है वो देखने के लिए मिला है। आइसलैंड के अंदर भी एक इरप्शन है वो देखने के लिए मिला है रिसेंटली। तो आइसलैंड एंड इंडोनेशिया के बारे में आपको पता होना चाहिए, both countries from the I and I के पर्सपेक्टिव से हैं। एंड आइसलैंड एंड इंडोनेशिया के अंदर वोल्कनिक इरप्शन है वहाँ पे हुआ है माउंट मारापी के अंदर में। आइसलैंड के अंदर में बेसिकली एक पेनिनसुलर रीजन है, उसके बारे में हमने Telegram Channel के ऊपर डिस्कस किया है, तो उसके बारे में रीड करना आप ज़रूर से। नेक्स्ट इज रिगार्डिंग द यहाँ पे जो बेसिकली माइग्रेशन के पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया, और आप देखिए कि इजराइल के पर्सपेक्टिव से जो न्यूज़ है उसको बताया गया है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अंदर रसिया और यूक्रेन के बारे में डिस्कस किया, इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इंडिया के रोल के बारे में बताया गया है एनएसएज की मीटिंग के अंदर में। साउथ जो यहाँ पे इजराइल के द्वारा जो स्ट्राइक है उसको कैरी आउट किया गया है सेंट्रल एंड सदर्न गाजा के स्ट्रिप के रीजन के अंदर में। 100 डेज का जो कन्फ्लिक्ट है वो यहाँ पे पहुँच चुका है प्रेजेंट समय में। तो आप देखें कि पीस काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है वर्ल्ड के अंदर में, जिस भी तरीके से यहाँ पे ताइवान के अंदर इलेक्शंस कंप्लीट हुए हैं उनके द्वारा चाइना को रियलिटी फेस करने के बारे में कहा गया है। ताइवान के लोकेशन के बारे में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया, फॉर्मोसा के नाम से वो अर्लियर फेज में उसको जाना जाता था। और आप देखिए कि ईस्टर्न पार्ट ऑफ चाइना के अंदर में या ईस्ट चाइना सी के अंदर में वो सिचुएटेड है ताइवान। हमको रिसेंटली वहाँ पे इलेक्शंस कंप्लीट हुए हैं। तो this is all the information related to the today's newspaper. हमने 15 के जो न्यूज़ कवर नहीं किया था उन टॉपिक्स को यहाँ पे ऐड किया है। और आप देखिए कि 16 के अंदर the Hindu newspaper है वो पब्लिश नहीं हुआ है, तो उसकी भी जो न्यूज़ है उसको हमने यहाँ पे ऐड किया। तो thank you students, thank you very much.